त्योहार आ रहे हैं तो बहुत सारा मिठाई भी खाई जाती है, तला हुआ भी खाया जाता है, उसमें हमें वेट लॉस भी करना है या वेट को मैनेज भी करना है, कुछ healthy भी खाना है जो सबको पसंद आए, तो ये रेसिपी बेस्ट है। इसके लिए मैंने लिया है ज्वार का आटा। ये रेसिपी ज्वार के आटे से बनी है तो healthy तो है ही, millets है, ग्लूटेन फ्री है, तो इसके तो जितने फ़ायदे मैं कहूँ उतने कम हैं। सबको पसंद आने वाली रेसिपी है तो बहुत अच्छी बनेगी, बहुत सारे फाइबर्स के साथ, क्योंकि इसमें vegetables मैं बहुत सारी डाल रही हूँ। डेढ़ cup लिया है मैंने ज्वार का आटा, आधा cup लिया है मैंने दही। दही आप नॉर्मल हो तो भी ठीक है, खट्टी हो थोड़ी तो भी चलेगी। अगर आपके पास दही नहीं है तो आप नींबू का रस भी थोड़ा डाल सकते हैं और सिर्फ पानी से भी इसको बना सकते हैं, लेकिन दही डालेंगे तो अच्छा रहता है। दही को मैंने मिक्स कर दिया है ज्वार के आटे में अच्छी तरह। अब इसमें डाल दिया मैंने दो बारीक कटी हुई हरी मिर्च और साथ ही मैंने डाल दी है बहुत सारी vegetables. आप देख रहे हैं कितने सारी vegetables हैं अलग-अलग कलर्स में। आपके पास जो भी सब्जियां अवेलेबल हों, बीन्स हैं, मैंने इसमें स्वीट कॉर्न भी डाले हैं, टमाटर, प्याज, डेढ़ cup के करीब मैंने इसमें सब्जियां डाली हैं। सबको कर लेंगे अच्छे से मिक्स और इसका हमें एक बैटर बनाना है जो बहुत ज़्यादा पतला भी नहीं होना चाहिए और बहुत ज़्यादा गाढ़ा भी नहीं होना चाहिए। इसमें एक cup, cup के करीब लग डल जाएगा पानी। थोड़ा सा पानी अगर ऊपर डले तो वो आप अपनी कंसिस्टेंसी के अकॉर्डिंग देख सकते हैं। नमक डाल दीजिए अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग। थोड़ा सा garam masala डाला है मैंने और haldi powder डाला है ताकि इसमें कलर अच्छा सा आ जाए। इसको हमें मिक्स कर लेना है। बहुत ही इंस्टेंट रेसिपी है ये बनने वाली, कुछ भी रेस्ट करवाने की ज़रूरत नहीं है, कुछ भी नहीं, इसको बस मिक्स करना है और घोलना है और बनाना है। ये मैंने लिया है इनो का फ्रूट salt का एक पाउच, वो हम डाल देंगे एक सैशे। इसमें हम इनो को एक्टिवेट करने के लिए हल्का सा उसके ऊपर पानी डालेंगे और मिक्स कर देंगे। यहाँ पर आप कंसिस्टेंसी देख सकते हैं, इस तरह की आपकी कंसिस्टेंसी होनी चाहिए, बहुत ज़्यादा पतली नहीं, बहुत ज़्यादा गाढ़ी नहीं। अप्पे पैन ले लेंगे। अगर आप इसको बच्चों के लिए बना रहे हैं और healthy बनाना चाहते हैं तो घी में भी बना सकते हैं, नहीं तो जो भी आप खाने वाला तेल हो उसमें आप बना सकते हैं। थोड़ा सा मैंने अप्पे पैन के जो मोल्ड्स हैं उसमें oil डाल दिया है, थोड़े थोड़े से तिल के, वाइट तिल के दा, दाने डाल दिए हैं और सरसों के दाने डाल दिए हैं। अप्पे के मोल्ड में एक एक सांचे में हम अपना मटेरियल फिल कर लेंगे ज्वार के आटे का और इसे ढक के धीमी धीमी आंच पे पकाएंगे जब तक कि एक साइड से पक ना जाए। जब एक साइड से पक जाएगा तब हम इसको उलट पलट कर देंगे और ये क्रिस्पी हो जाना चाहिए, तब तक हमें इसको पकाना है। थोड़ा थोड़ा सा oil फिर डाल देंगे और इसको उलट पलट करके अच्छे से पका लेंगे। कुछ ही देर में आपके अप्पे तैयार हैं। अगर आपके पास ये अप्पे पैन नहीं है तो आप इसको तवे पे एज ए चिल्ले की तरह या फिर एक पैन केक की तरह बना सकते हैं। ये बच्चे भी खा लेंगे और बड़े भी खा लेंगे, तो कोई टेंशन नहीं है, स्वाद भी बना रहेगा, healthy का healthy भी, guilt free food है। अगर आपको याद हो कि हमारी एक हीरोइन है भूमि पेडनेकर, जो कि दम लगा के हईशा में बहुत ज़्यादा उन्होंने वेट पुट ऑन किया था। जब उनसे पूछा गया था कि आपने वेट लॉस कैसे किया, तो उन्होंने ज्वार के आटे की रोटी या ज्वार के आटे से बने हुए हेल्दी मील्स खा के ही अपना वेट लॉस किया था। तो आप भी इसे अपनी डाइट में शामिल कर सकते हैं। आजकल तो मोदी जी भी इसके लिए बहुत सपोर्ट कर रहे हैं कि हमें millets खाने चाहिए, डॉक्टर्स भी सपोर्ट कर रहे हैं, तो आपको millets खाने चाहिए और बच्चों को भी इसकी आदत डालनी चाहिए। धीरे धीरे डालेंगे तो बच्चे भी खाने लगेंगे। देखिए उलट पलट करके थोड़ी ही देर में बातों बातों में ही हमारे अप्पे बन गए हैं, जो बहुत ही क्रिस्पी है। इन्हें गरम गरम सर्व करें। रेसिपी पसंद आती है तो चैनल को लाइक और सब्सक्राइब ज़रूर करें।